श्री कृष्ण जन्मस्थान मंदिर पवित्र शहर Mathura उत्तर प्रदेश में स्थित है। यह मंदिर हिंदुओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। मंदिर पर प्रवेश करने पर दिव्य वातावरण और इसकी पवित्रता दिल को इस विश्वास के साथ भर देती है कि यह वास्तव में वह स्थान है जहां भगवान श्री कृष्ण ने जन्म लिया था। जेल की कोठरी के अलावा श्री कृष्ण जन्मस्थान मंदिर परिषद के भीतर अन्य मंदिर भी स्थित है, जो अन्य देवी देवताओं को समर्पित है। कृष्ण जन्मस्थान मंदिर की यात्रा जन्माष्टमी, बसंत पंचमी, होली और दीपावली जैसे त्योहारों के समय अधिक मनभावन हो जाती है, जो बड़े धूमधाम से मनाई जाती है। यदि आप भी श्री कृष्ण जन्मस्थल मंदिर या जन्मभूमि मंदिर के दर्शन के लिए जाने वाले हैं या फिर इस श्रद्धेय मंदिर के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो पर बने रहें। श्री कृष्ण जन्मस्थान मंदिर उस जेल के चारों ओर बनाया गया है जिसमें भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। ऐसा माना जाता है कि इसका निर्माण 5000 साल पहले कृष्ण वज्रनाभ के परपोते ने किया था। फिर इसे 400 ईस्वी में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासन में बनाया गया। हालांकि इसे 1017 ईस्वी में महमूद गजनी द्वारा नष्ट कर दिया गया। 1150 ईस्वी में मंदिर का निर्माण तीसरी बार 16वीं शताब्दी Mathura के सम्राट राजा ध्रुपद देव जंजुआ के शासनकाल के दौरान किया गया था। 125 साल बाद जहांगीर के शासनकाल के दौरान राजा वीर सिंह बुंदेला ने 33 मिलियन रुपये के साथ इसका पुनः निर्माण किया, लेकिन औरंगजेब ने 1669 ईस्वी में इसे फिर से नष्ट कर दिया और इसके स्थान पर एक मस्जिद का निर्माण कराया। जब Mathura शहर अंग्रेजों के अधीन आ गया तो मंदिर क्षेत्र की नीलामी ट्रस्ट की स्थापना करके मंदिर की पुनः निर्माण का बीड़ा उठाया, जो जाकर फरवरी 1982 ईस्वी में पूरा हुआ। कृष्ण जन्म मंदिर Mathura में उस स्थान पर बना हुआ है जहां भगवान विष्णु जी श्री कृष्ण के रूप में अवतरित हुए थे। मंदिर का परिसर एक सकरी गली से होकर पहुंचा जाता है, जिसमें धार्मिक सामानें बेचने वाली दुकानें हैं। भगवान श्री कृष्ण को समर्पित परिसर में एक छोटा मंदिर है, जिसमें आभूषणों से सुशोभित श्री कृष्ण की दिव्य मूर्ति स्थापित है। साथ ही परिसर के भीतर एक कुआं भी है, जहां जेल के कैदियों को कथित तौर पर पानी पिलाया जाता था। अब हम बात करते हैं श्री कृष्ण जन्मस्थान मंदिर के अन्य आकर्षणों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं केशव देश मंदिर की। शाही ईदगाह के दक्षिण में स्थित मंदिर को रामकृष्ण दालमिया ने अपनी मां जड़ा देवी दालमिया की याद में बनवाया था। इसका निर्माण 29 जून 1597 को शुरू हुआ और इसका उद्घाटन 6 सितंबर 1958 को हनुमान प्रसाद पोद्दार ने किया। अब हम बात करते हैं गर्भगृह तीर्थ की।
इसे जेल की कोठरी के रूप में माना जाता है, जहां श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। अब हम बात करते हैं पोटरा कुंड की। इस कुंड को भगवान श्री कृष्ण का पहला स्नान स्थल माना जाता है। अब हम बात करते हैं यहाँ कैसे पहुँचे। अगर आप फ्लाइट के माध्यम से आ रहे हैं तो आपको बता दें कि Mathura की सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा आगरा है। यह एयरपोर्ट Mathura से लगभग 58 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। एयरपोर्ट पहुंचने के बाद बस या एक टैक्सी बुक करके Mathura पहुंच सकते हैं। और अगर आप ट्रेन के माध्यम से आना चाहते हैं तो आपको बता दें कि Mathura में अपना खुद का रेलवे स्टेशन मौजूद है। Mathura जंक्शन मध्य और पश्चिम रेलवे का एक प्रमुख रेलवे स्टेशन है। देश के प्रमुख शहरों से रेल मार्ग द्वारा जुड़ा हुआ है, जिससे आप ट्रेन पकड़ के Mathura पहुंच सकते हैं। अगर आपको मेरे दिए हुए जानकारी से ज़रा सी भी सहायता मिली हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।